नमस्कार डिस्टिक करोली यूटूब चनल में आपका स्वागत है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक दिसमबर 2017 के बाद से सभी क्योस्कदारकों को एक ओनलाइन परिक्षा देना अनिवारिया है तो यह ओनलाइन परिक्षा के लिए आवेदन कैसे करते हैं इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा तो यह वीडियो पूरा देखते रहिए तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको अपना SSO लोगिन करना है इसके बाद E-Mitra पे जाना है यहां से आप देख रहे हैं आप यूटिलिटी एप्लिकेशन में जाईए आप एप्लिकेशन में आपको इसको पहले इंग्लिस में कर दीजिए यहां से आपको इमित्रा डालना है, इमित्रा डालने के बाद आप देख रहे हैं, application for इमित्रा परी एक्जाम हो गया, यहां से आपको इमित्रा रजिस्ट्रेशन नमबर डालने के बाद आपकी यहां basic information खुल चुकी है, यहां basic information आपको check कर लेनी है, जो भी है basic information के बाद यहां पर आप देख रहे है, red color का बटन है fetch address करना है, आपको fetch address पर click करना है fetch address में आपका जो current address है, वो इसमें खुल चुका है आपको यह milan कर लेना सही है, इसके बाद अगर आपका address सेम है तो आपको यह current address सेमेज कर देना है इसके बाद okay, next करना है इसके बाद देख रहे है, आपका application form खुल गया है यह मित्रा पर एक्जाम के लिए, यहां पर आपको kios code डालना है यहां पर exam की date सेलेक्ट करनी है यहां पर आपको exam का time सेलेक्ट करना है इसको सेलेक्ट करने के बाद आप इसके बाद आपको यहां save करना है, फिर यह successfully save हो गया, okay फिर इसके बाद process to pay करना है, add to bill payment करना है फिर इसके बाद bill pay करना है, इसमें mobile number डालना है continue इसके बाद pay by wallet कर दीजिया, इसके बाद आप देख रहे हैं आपको successfully आपको payment हो चुका है तो ऐसे आप अपना online आवेदिन कर सकते हैं, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और इसी तरह की technical वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल अभी subscribe करें धन्यवाद